हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Jeffrey dahmer का वो टेन हिडन सीक्रेट जो ना कभी आपने सुने होंगे और ना देखे होंगे। 2022 में नेटफ्लिक्स पर आने वाले इस शो ने बहुत लोगों को हिलाकर रख दिया। ज़्यादा देर ना करते हुए शुरू करते हैं आज की ये कहानी, Jeffrey Dahmer a monster story. अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं तो वीडियो को लाइक और चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। Jeffrey dahmer ने अपना पहला मर्डर 1978 में स्टीवन हिक्स का किया था जब दहमार सिर्फ 19 साल का था। नेटफ्लिक्स पर दिखाई जाने वाली सीरीज दहमार के बारे में बताया गया है कि जेफ ने 20 से 25 लोगों को मारा था, लेकिन रियलिटी में जेफ दहमार ने पैंसठ से 80 लोगों को मारकर उनका मांस खाया था। Jeffrey dahmer के साइकोपैथ होने का कारण उसकी मां जॉयस फ्लिंट की हैवी डोज मेडिसिन और उसके पापा एल दहमर, जो उस रोडकिल जानवरों को डिसेक्ट करना सिखाते थे। दहमार की दिमागी हालत के लिए उसके माँ बाप का बड़ा हाथ माना जाता है।
Jeffrey dahmer को लड़कियां बिल्कुल भी पसंद नहीं थी, बल्कि उस लड़कों में इंटरेस्ट कुछ ज़्यादा था। दहमर हर रात एक लड़के को घर लेकर आता और उसके साथ सेक्सुअली असॉल्ट करने के बाद मार देता था। दहमर ने अपने फ्रिज में एक आदमी का सेर काट कर रखा हुआ था और फ्रिज में कुछ लड़कों का दिल, दिमाग और हाथों की कुछ उंगलियां पैकेट में डाल के आर आर राखी हुई थी। दिल को रोजाना फ्राई करके खाता था। दहमर ने अपनी दादी के घर में एक इंसान को मारकर उसकी बोन्स को जलाकर प्योर गार्डन में बिखर दिया था। इतना सब होने के बाद दहमर के भाई डेविड दहमर ने अपना नाम बदल दिया था ताकि उस मीडिया और आम लोग परेशान ना करे। जेफ के फादर एल दहमर एक इंटरव्यू में बताते हैं कि वो भी कभी दहमर जैसा सोचते थे। जेफ की मां जॉयस फ्लिंट की डेथ 2001 में हुई थी और दहमर के पापा की डेथ दिसंबर 2023 में सत्तासी साल की एज में हुई। Jeffrey dahmer के मरते हुए आखिरी शब्द दे, मुझे पता है मैं बहुत बुरा हूँ, मुझे फर्क नहीं पड़ता मैं जीऊँ या मरूं, आप मुझे मार दीजिए। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक कर दे। Thank you.